बार बार पैसा बाना जिसको बोलते हैं medical term में frequent urination आज मैं इसी के बारे में discuss करूँगा आखिर इसके कारण क्या है इसमें symptoms क्या आते हैं और सबसे best last time में इसकी homeopathic medicine बताऊँगा एक formula बताऊँगा homeopathic का यदि आपको ऐसी कोई problem आ रही है जिस मतलब बार बार आपको urine जाना पट रहा है तो इसका इस video में 100% इलाज है तो नमश्कार दोस्तों मेरे नाम डॉक्टर सचीन तोमर है और मैं एक homeopathic physician हूँ यदि हम बात करें कि एक normal आदमी को कितनी बार पैसा आप करना जाना चाहिए 6-7 बार यदि आप 24 गंटे में 6-7 बार जा रहे हो तो इसका मतलब आपको कोई problem नहीं है लेकिन यदि आपको 7 से ज़दे है यानि कि 8-9 बार या 10 बार या 10 बार से ज़दे है पैसा आप ख़ाँ तो इसका मतलब समझ जाना आपको frequent urination है ये बात आपको समझ में आ गई अब इसमें आपको symptoms क्या है मतलब आपको पता के चलेगा कि आपको frequent urination हो रहा है सबसे पहले तो आपको बार बार पैसा आपा आएगा किसी को पैसा आप करते समय बहुत तीज दर्द होता है या रात को, especially रात को, किसी को रात को ही जादा, दिन में problem नहीं है दिन में कम जाते हैं लेकिन रात को बार-बार एक गंटे के बाद पैसा आप जाना पड़ रहा है इससे क्या होता है कि नींद भी डिस्टरफ हो जाती है नींद नहीं आएगी यदि आपको बार-बार frequent urination जाना पड़ रहा है तो यह कुछ ऐसे symptoms हैं, यदि आपको ऐसे symptoms आ रहे हैं तो आप समझ जाना कि आपको frequent urination है अब हम बात करेंगे कारणों की आखिर कारण क्या है सबसे पहले कारण आता है diabetes चाहे हो diabetes 1 हो, चाहे हो diabetes 2 दोनों में ही symptoms आते हैं फिर होता है कि कोई infection हो जाए, UTI में जो urinary tract है, उसमें कोई infection हो जाए, तब भी हो सकता है pregnancy, pregnancy यानि कि गरभावस्ता उसमें भी हो जाएगा kidney, kidney में cyst बन जाए, बहुत बार रहता है कि kidney में cyst बन जाती है उसकी वज़े से भी होता है फिलूड, यदि आप फिलूड जाद पी रहे हो, उसकी वज़े से भी आपको बार-बार urination आएगा यदि आप alcohol का जाद इस्तमाल करते हो, या आप caffeine, चाई, कोफी जाद पी रहे हो, तब भी आप वो सकता है या आप कोई ऐसी medicine ले रहे हो, यानि कि diuretic, diuretic मतलब जो पैसा आपको ज़्याद लाती है जाद तर high blood pressure वालिब चो patient होते हैं, उनको बार-बार पैसा बाता है क्यों आता है, क्योंकि वो ऐसी medicine लेते हैं, जिसके अंदर बार-बार पैसा बलाया जाता है तो ऐसे कुछ symptoms हैं, ऐसे कुछ कारण हैं, जिसकी वज़े से आपको frequent urination आता है बहुत बार महिलाओ को होता है, महिलाओ में क्या आते हैं, बार-बार infection होता है जिसको बोला जाता है, vaginitis तो इसमें क्या होता है, कि बार-बार पैसा बाएगा तो क्योंकि महिलाओ को बार-बार infection होता है या sexual problem यानि कि जो sexual disease होती है जैसे गुनोरिया होता है, कलेमाइडिया होता है, HIV होता है जिसको बुला जाता है STD यानि कि sexual transmitted disease तो इसके अंदर भी frequent urination आता है तो ऐसे कुछ कारण थे जिसकी वज़े से आपको frequent urination आईगा अब बात करें कि last mean medicine, देखे होमेपैती medicine क्या है, मतलब होमेपैती medicine क्या कहती है कि सबसे पहले symptoms, symptoms के आदार पर treatment किया जाता है, कुछ symptoms ले जाते हैं, कुछ कारण, कि क्या कारण है ज़दे को diabetes है, या high blood pressure के कारण आ रहा है, या infection है, या STD, तम medicine का selection होता है लेकिन मैं आपको कुछ medicine आपको discuss करूगा, इसमें जो पहली medicine आती है वो कालिफोस, कालिफोस आपको 200 potential में लेनी चाहिए अब कालिफोस के इस symptoms होते हैं, यदि कोई mentally है, यदि कोई, मतलब दिमाग की तोर पर कोई problem आ रही है, या anxiety है, depression है, चिटचिड़ापन है किसी को, या दिमाग में कोई ऐसी problem आ रही है, बार-बार घबराट रहती है, तो वहाँ पर कालिफोस का सबसे अच्छा रोल होता है second medicine है magfos, अब magfos में क्या होता है, magfos में यदि कोई muscles problem, यानि कि जो bladder है, urinary bladder है, महाँ पर कोई problem आ गई, मतलब आपकी जो muscles हैं, वो पैसा आपको hold नहीं कर पा रही है, तो महाँ पर magfos का बहुत अच्छा रोल होता है, और magfos भी 200 में दी जाती है, लेकिन magfos तब दी ज हो जाएगी, महाँ पर magfos का बहुत अच्छा रोल है, फिर इसमें एक medicine हो आती है, कोल्चिकम, कोल्चिकम तो हम जाएदर कोई भी कोजिस निकले, बतलब करण कोई भी हो, चाहे डायविटीज हो, चाहे sexual problem हो, चाहे infection हो, चाहे UTI हो, तो हर जंग कोल्चियां कम दी जाती है यदि आपको बार-बार urination आ रहा है, वो कोई भी सिम्टम्स आ रहे हैं, कोई भी करण हो, तो कोल्चिकम को तो आपको जरूर लेनी चाहिए, और कौन सी potency में, 200 potency में, और लेनी कैसे देखिए, जो यह मैंने medicine बता ही न, यह आपको दो-दो बून दिन में तीन बार लेनी है, फिर भी आपको लग रहा है कि आपके समझ में नहीं आ रहा है, आपको कोई question है, या कोई बात आपके समझ में नहीं आ रही है, आपको कुछ अलग लक्षन आ रहे हैं, कुछ कोजिज आ रहे हैं, तो आप tension मत किजिए, आप स्क्रीन पर मेरा number है, आप जो भी symptoms आ रहे है जो symptoms हैं, वो लिखने पड़े की कागच पर, उसी की आदार पर मैं ही कोई medicine selection कर पाऊंगा, thank you very much, और आपको लगता है ना, यही मेरा जो content है, या जो मेरा वीडियो है, वो आपको अच्छी लगती है, तो प्लीज चलन जलोर सब्सक्राइब कर देना, धन्यवाद